हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होगा, आप सभी लोग बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो पे कमेंट कर दो एंड सो ऑन। जो जो कुछ तुम करना चाहो ये वीडियो तुम्हारे पास है, कर डालो। वीडियो पे तुम एंग्री बुद्धा लोटस फेंक के मारो या फिर निर्वाणा फायर फिस्ट, बस लाइक या सब्सक्राइब के बटन दब जाने चाहिए। हाँ, काफी सारे कमेंट थे जो मुझे डिमोटिवेट तो नहीं कर रहे थे लेकिन मुझे पसंद आए। कुछ बंदे कह रहे थे इस इंसान को डिजिटल भिखारी घोषित कर देना चाहिए, ये हमेशा कुछ ना कुछ मांगता रहता है। क्यों भाई, मैंने तुझसे तेरी जी मांग ली थी, जीएफ मांग ली थी मतलब। बाकी वो भी जो तुम समझ रहे हो, अगर राउंड ट्वेल्व देख रहे हो तो तुमको पता ही होगा क्या कहना चाहता था मैं। आ? काहे इतना तुम पैनिक होते हो भाई? हम बोले थे कि न्यू ईयर गिफ्ट चाहिए, हर कोई बोलता है, हर किसी को गिफ्ट चाहिए होता है। हम तुमको कोई गिफ्ट दे दे तुमको बुरा लगेगा? अरे नहीं लगेगा, तुमको अच्छा ही लगेगा। तो वैसे ही है, हमको भी अच्छा लगता है जब हमको कोई गिफ्ट देता है, बट हमको कोई गिफ्ट ही नहीं देता है तो फ्रस्ट्रेटेड होके हम तुमसे कहते हैं कि तुम लोग तो कुछ गिफ्ट दो, लेकिन बेशर्म इंसानों तुम लोग भी नकारा हो एकदम पूरी दुनिया की तरह। इकलौता मैं ही अच्छा इंसान फंस गया दुनिया में। खैर छोड़ो, अब तुम लोग को भी नहीं कहना है, कोई गिफ्ट नहीं चाहिए, मत देना। कुछ लोगों ने हालांकि ऑफर किया था रसियन, अगर म-, मतलब ब-, कुछ लोगों का कहना था कि कौन सी ब्रांड, अबे ये भी अच्छा नहीं है, आ, कौन सा क्या कहा था किसी ने, कुछ तो कहा था सालो, तुम लोगों ने कुछ भी अच्छा नहीं कहा। एक ब्रांड पूछ रहा है, एक राशन में बंटवा रहा है। किसी का कमेंट था भाई आने दो हमें शासन में, रसियन बंटवाएंगे राशन में। भाई मुझे नहीं चाहिए, मुझे राशन नहीं चाहिए भाई, इतना हाई फाई नहीं हूं मैं। इज्जत से पिछले एपिसोड को देखते हैं। पिछला एपिसोड जो था वो काफी संस्कार, सं-, संस्कारी था। पिछले एपिसोड में कुल मिला के जो की फाइट हुई थी, सी गॉड क्लेन, सी क्लेन के जो लोग थे उन्होंने स्टार क्लेन के लोगों को पीटना स्टार्ट कर दिया था। जो यान ने भी वहां पे काफी लोगों को पीटा था। जिसके बाद जूडी जो होता है वो अपनी पावरफुल ब्लड लाइन को अनलेस करता है, जो देखकर वो तुरंत कहते हैं अरे पापा माफ कर दो, गलती हो गई, पापा हो आप तो, पापा सी गॉड, आप तो सी क्लेन के पापा हो। जो देखकर जूडी कहता है हाँ समझ गई, तो तुम सब मेरी औलादे हो, जो मैं कहूंगा वही करना पड़ेगा वरना बेल्ट पड़ेगा। जिसके बाद जूडी ने कहा था हमें सी क्लेन की तरफ लेके चलो, है ना, मतलब सार्क क्लेन की तरफ। अब एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये वाला जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है। इस टाइम पे नीचे जो सी का माहौल होता है वो काफी अजीब होता है, चारों तरफ पानी चमक रहा होता है, काफी सुंदर सुंदर सी क्रिएचर्स आसपास घूम रहे होते हैं, लाइट ग्लो हो रही होती है। और ऑब्वियसली नॉर्मल इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग तो माउंटेन के नीचे का जो एरिया था वो डीप डार्क होना चाहिए था, यानी अंधेरे से भरा हुआ। लेकिन यहाँ आप सब कुछ तो नहीं पर बहुत कुछ देख सकते थे, क्योंकि ये जो एरिया था पूरी तरीके से ग्लो हो रहा था। और सबसे अजीब बात तो ये थी कि जैसे जैसे आप सी सरफेस के और डीप जाते जा रहे थे, एरिया और ग्लो होता जा रहा था, और, और अंदर जाने पर इन्हें ऐसा लगता है जैसे सुबह हुई हो। माहौल काफी जगमग होता है। साथ ही जॉन को पता था कि सी सरफेस के अंदर जो ये लाइट है यह कोई नॉर्मल लाइट तो नहीं होनी चाहिए, जो इस सी सरफेस को चमका रहा है वो ऑब्वियसली एक ही चीज होगी। आई नो कि तुम सभी लोगों ने गैस कर लिया होगा कि वो कौन सी चीज है। हाँ बिल्कुल सही गैस किया, Flame of heart by यान। दूसरे जॉन के हाथ में जो लॉक फ्लेम ड्राइंग होती है वो भी ग्लो हो रही होती है और इस चमक के साथ तो जॉन लगभग अंधा हो गया होता है, सब कुछ काला हो गया था। और ये सबसे महत्वपूर्ण सुराग भी था। कम से कम जॉन को ये तो पता था कि वो सही रास्ते पे है। और लगभग दस हजार मीटर नीचे उतरने के बाद पानी की जो सरफेस होती है पूरी तरीके से ट्रांसपेरेंट हो गई होती है और जो उनके सामने आया था वो सी शार्क का सी कैसल होता है। ये जो कैसल था कोई ऐसा वैसा कैसल नहीं था, बल्कि मूंगे के पत्थर पर काट कर लटका कर बनाया गया एक सी कैसल था। हैं? ए, मूंगा तो कोई रत्न होता है भाई, वो हाथ में पहना जाता है, मंगल मजबूत होता है उससे। लगता है एस्ट्रोलॉजी करनी पड़ेगी मुझे। तुम सभी लोग मुझे इंस्टाग्राम में अपने अपने हाथ के और डेट ऑफ बर्थ भेज देना, मैं तुम लोग का भविष्य बताऊंगा। जॉन यहाँ पे सी कैसल को देखता है और फिर सी सरफेस को देखता है। जहां तक वो जो कुछ भी देख रहा होता है सब कुछ एल्यूजनरी होता है। जॉन का दिल कांप गया होता है क्योंकि जॉन को पता था कि वो हार्ट ऑफ फ्लेम के बहुत नजदीक पहुंच गया है और जॉन की फर्स्ट प्रायोरिटी यहाँ पे एसन फ्लेम डिवाइन क्लेन को ढूंढना था, इसलिए जॉन को तब तक वेट करना था जब तक वो उन्हें ढूंढ नहीं लेता। हालांकि जो ये सी कैसल था वो ग्रीन एमराल्ड से बना हुआ होता है जो काफी आइकॉनिक लग रहा होता है। साथ ही जो पैलेस था ये काफी बड़ा आइकॉनिक होता है। इसमें लगभग एक लाख प्लस सी शार्क रहते थे जो कि पहले से ही काफी बड़ी ट्राइब थी। साथ ही थर्ड हाइनेस के लीडरशिप में ये लोग डायरेक्टली ऑब्वियसली पैलेस के अंदर एक्सेस कर सकते थे। सी पैलेस के अंदर अनगिनत लाखें आंखें लगभग एक ही टाइम पे इन सभी को देख रही होती हैं। कुछ हूक रहे होते हैं, कुछ गुर्रा रहे होते हैं, कुछ गुस्से से अपनी भौहें चढ़ा रहे होते हैं। ऐसा लग रहा था ये जो सी शार्क हैं ये आउटर क्रिएचर्स को बिल्कुल पसंद नहीं करती। लेकिन तभी जूडी अपनी आंखें खोलता है और बंद करता है और उसकी बॉडी से किंग सी फैमिली का पावरफुल ब्लड ऑरा निकलता है, जो देखकर इन आंखों में जो गुस्सा था वो फटकर चौराहा हो गया होता है और डर दिखने लगा होता है। ये लोग तुरंत ही रिस्पेक्टेडली इन्हें देखने लगते हैं। साथ ही इन सभी का सिर झुका हुआ होता है और ये वर्शिप कर रहे होते हैं जूडी की। आखिरकार जूडी किंग सी फैमिली के अनगिनत जनरेशंस का एक सक्सेसर था, यानी कि जनरेशन का बच्चा था, पैदाइशी क्लेन ब्लड लाइन उसके पास थी जो काफी स्ट्रांग थी। हालांकि ये पहले जितनी स्ट्रांग भले ना हो, इन चुट्टे मुट्टे लोगों को झुकने पर मजबूर कराने के लिए अभी भी पर्याप्त से बहुत ज्यादा थी। मेन हॉल में पहुंचने के बाद ये थर्ड यानी तीनों हाइनेस शार्क एम्परर को बताने के लिए, इंफॉर्मेशन देने के लिए कुछ लोगों को भेजते हैं। साथ ही इनकी और आज काफी पावरफुल होती है। साथ ही यहाँ महल में काफी शोर होता है जो सुनकर जॉन की भौहें चढ़ गई होती हैं। जॉन पावरफुल स्पिरिचुअल पावर और पावर को फील कर सकता था, जो देखकर जॉन तुरंत कहता है झोउ चांगान और बाकी के लोग अंदर हैं। जॉन की आवाज को सुनकर जिन चैंटाओ जो पहले से ही टेंशन में था वो तुरंत ही जांच करने के लिए अपनी स्पिरिचुअल पावर को रिलीज करता है, जिससे उसकी आंखें कांपने लगती है और वो तुरंत ही कहता है केवल वहां पांच ही लोग हैं।
जिन चैंटाओ का चेहरा पीला पड़ गया होता है, वो झिझकने लगा होता है। तभी जॉन कहता है चलो चलें। जोयान यहाँ shark leader leader emperor emperor की भाड़ में नहीं सोचता। जॉन कहता अपनी प्रायोरिटी अपने लोग हैं, उनको कुछ हुआ पूरा क्लेन डिस्ट्रॉय कर दूंगा मैं, लाश से बिछा दूंगा। हम्म, नहीं बे सन्नी देओल ऊ नहीं करता, ये तो शाहरुख खान करता है। हम्म, किरण वो शाहरुख खान ही अच्छा कर पाएगा। जो यान सीधा ही आगे की तरफ बढ़ने लगता है, जो देखकर उसके चारों तरफ के जो शार्क के सोल्जर्स होते हैं वो अपने अपने हथियार पकड़ लेते हैं और माहौल अचानक ही टफ हो जाता है। जो देखकर तीनों ही हाइनेस एक साथ चिल्लाते हुए कहते ओए बड़ी मुश्किल से जिंदा बच के यहाँ तक आया हूँ, हथियार पीछे रख लो, छूने का भी नहीं। जो सुनकर बेचारे तीनों पूरे सोल्जर्स अपने अपने हथियारों को छोड़ देते हैं, मतलब पीछे खींच लेते हैं। लेकिन जॉन इनके ऊपर ध्यान भी नहीं देता कि इनने हथियार फेंक दिए या छोड़ दिए। जॉन सीधे ही पैलेस की तरफ आगे बढ़ रहा होता है और जूडी जॉन के पीछे पीछे चल रहा होता है और पचास लोगों की ये पूरी फौज महल में घुस गई होती है। जैसे ये पैलेस के अंदर एंटर हुए थे, आसपास का जो सी वाटर था वो रेड हो गया होता है और इससे खून की एक तेज स्मेल आ रही होती है। हॉल के भीतर की जो पांच फिगर होती है वो खून से लथपथ होती है और काफी एम्बेरस भी। जब जिन चैंटाओ ये देखता है और तो उसकी आंखें सिकुड़ गई होती है। उसे ऐसा लग रहा होता मानो उसकी आत्मा के टुकड़े कर दिए गए हो। वो लड़खड़ाते हुए तुरंत अपने भाइयों के पास जाता है, उनकी चोटों को देखता है। ये सभी लोग पिटते पिटते बेहोश हो गए थे। वो तुरंत ही कहता क्या ऐसा हो सकता है कि इनकी बॉडी का ब्लड बहुत ज्यादा बह चुका हो। जिन चैंटाओ तुरंत ही ट्रीटमेंट पिल निकालकर उनकी बॉडी यानी कि मुंह के अंदर घुसेड़ देता है। साला ऐसी कौन सी ट्रीटमेंट पिल है जो तुरंत ही खून को बना देती है, हमको भी ऐसी पिल चाहिए। हालांकि लकीली ये पांचों लोग पिल खिलाते हैं। ये लोग हैवीली इंजर्ड थे बट सभी जिंदा थे। तभी उसी टाइम पे पैलेस के अंदर से एक आवाज आती है, हम्म तो क्या आप सभी उनके साथी हैं? और पैलेस के लास्ट में एक रेड फिगर बैठी हुई होती है जो सामने की तरफ ही देख रही होती है। और ये जब सभी लोग उस फिगर को देखते तो आंखें चमकने लगती है। और ये होता है सी एम्परर, शार्क एम्परर, जो अपने सिंहासन पर क्रॉस लेग करके बड़े चौड़ से बैठा हुआ होता है। इसके पैर में एक रंगीन लाइट होती है जो कि उसके स्केल होते हैं, जो काफी स्कारलेट रेड होते हैं। और उसकी पूरी बॉडी के आसपास एक रेड मिस्ट घूम रही होती है और रेड स्केल, जिसके कारण उसकी जो प्रेजेंस थी वो काफी स्पेशल लग रही होती है। हालांकि अदर सी शार्क की तरह ज्यादा क्रूअल नहीं दिख रही थी और उसके चेहरे पर कुछ पपड़ियों के अलावा उसकी बॉडी या चेहरे की जो स्पेशलिटीज थी वो काफी सॉफ्ट और नाजुक थी। तभी जूडी जॉन के कान के पास आते हुए कहता है, मिस्टर जियो, यह सी क्लेन का, शार्क क्लेन का एम्परर किंग है। शार्क क्लेन में केवल एक ही किंग और एक ही क्वीन हो सकती है। दूसरी तरफ जिन चैंटाओ अपना खोपड़ा घुमाकर इस शार्क एम्परर की तरफ देखता उसकी आंखें खून से लथपथ होती हैं। वो इसकी लंका लगा देना चाहता था और वो गुस्से में किलिंग इंटेंट और के साथ आगे बढ़ने ही वाला था। तभी जॉन उसके कंधे पे हाथ रखते हुए कहता है, ठंड रख, किसी को नहीं छोड़ूंगा, पर थोड़ा सब्र कर। जिसके बाद जॉन सामने की तरफ हाथ जोड़ते हुए तुरंत ही अपनी रिपुटेशन के साथ फुल्ली डिसिप्लिन में बिहेव करते हुए कहता है, सी शार्क किंग सीनियर, मैं यहाँ नया हूँ, इसीलिए मैंने कई लोगों को नाराज किया है, वे मेरे साथी हैं। मैं हैरान हूँ, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि उन्हें किसने चोट पहुंचाई?
जॉन किस तरीके से पूछने पर जिन चैनटाओ चौंक जाता है। उसे लग रहा होता है कि ये तो इसी शार्क एक एम्परर द्वारा ही किया गया होगा, लेकिन जो ये एम्परर किम था ये काफी सॉफ्ट, प्यारा सा, मासूम सा लग रहा होता है। यहाँ तक कि इसकी पलकें खुलने और झपकने पर भी ऐसा एहसास हो रहा होता है जैसे दुनिया का सबसे प्यारा इंसान और मासूम इंसान यही हो। वो तुरंत ही स्टार्स की तरफ ब्लिंक हो रही है इसके साथ जो यान की तरफ देखता है और धीरे से कहता है, और वो तुरंत ही कहता है अगर मैं कहूँ कि ये हमारी गलती नहीं थी तो क्या आप इस पर विश्वास करते हैं? जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है सीनियर क्या आप जानते हैं ये किसने किया? जॉन की भौहें चढ़ गई होती क्योंकि शार्क एम्परर की बात से जॉन ने कोई भी फीलिंग्स फील नहीं की थी। उससे समझ नहीं आ रहा था कि यह धमकी है या सच। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं बहुत क्यूरियस हूँ कि आप और बाकी के लोग मेरे सी कैसल तक कैसे आए। और उसके बाद वो तुरंत ही कहते क्या आप उन्हें यहाँ लाए मालकिन? और इस वाक्य के अंदर थोड़ा सा गुस्सा भी होता है और वो तुरंत ही थर्ड हाइनेस की तरफ देखता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है उनके अंदर सी किंग फैमिली का ब्लड है। साथ ही उसका दिल कसकर झिझक रहा होता है, जो सुनकर शार्क एम्परर तुरंत ही कहता है ओह, और उसकी नजर जोआन और बाकी लोगों पर पड़ती है और इसके बाद जूडी के पास जाकर रुक जाती है। वो तुरंत ही कहता है तो ये सच है, नेपच्यून फैमिली यानी किंग फैमिली का सक्सेसर, लेकिन इस नेपच्यून फैमिली के बच्चे की जो ब्लड लाइन पावर वो बहुत कम हो गई है। ऐसा लगता है कि अब इनकी रिपुटेशन सूख गई है। और ऐसा कहते वो थोड़ा सा उदास हो जाता है, जबकि जूडी अभी भी शार्क एम्परर को काफी चिल तरीके से देख रहा होता है, क्योंकि चाहे उसका क्लेन का जो ब्लड पावर वो कितना भी पतला क्यों ना हो गया हो, उसके क्लेन के एंसेस्टर्स द्वारा क्रिएट किए गए रूल्स के अकॉर्डिंग उसका जो दर्जा था वो शार्क एम्परर से ऊंचा ही था। इसीलिए भले ये एम्परर था यहाँ का, उसे भी जूडी के सामने झुकना ही होगा। इसलिए जूडी तुरंत ही थोड़े से गुस्से के साथ कहता है नेपच्यून फैमिली अभी भी रिच है, मुझे लगता है आपको अपने शब्दों पे थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। जो देखकर तो सी शार्क किंग को अपनी बेइज्जती फील होती है। वो तुरंत ही कहता है एकमात्र टुच्चू सा इंसान जिसके पास अपनी फैमिली के ब्लड लाइन की एक टुच्ची सी पावर है, वो एम्परर के सामने गलती और ईगोफुल होने का साहस करता है। हालांकि आवाज ऊंची नहीं थी लेकिन धमकी से भरी थी, जो देखकर तो जूडी की आंखें कांपने लगती है। उसे उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में शार्क एम्परर उससे इस तरीके से बात करेगा। जूडी तुरंत ही अपना मुंह खोलता है और उससे पहले उसकी आंखें गोल्डन हो जाती हैं और इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता, शार्क एम्परर तुरंत ही कहता है हमारे एंसेस्टर द्वारा एंसेस्टर द्वारा रियल या कि क्रिएट किए गए कुछ रूल्स थे कि प्रिमोर्डियल एरा के अंदर पोसाइडन फैमिली यानी इसी की फैमिली, उन्होंने मेरे सी फैमिली को प्रोटेक्ट किया था और अपनी ब्लड लाइन पावर के साथ इसे जोड़ा था। लेकिन अनगिनत सालों के बाद अब आखिरकार आपकी जो ब्लड लाइन पावर है और ब्लड लाइन एग्रीमेंट ये वीक हो गया है, लेकिन हमारे एंसेस्टर्स की खातिर मैं आपकी जान बख्श सकता हूँ, लेकिन अपने शब्दों के लहजे और रवैये पर ध्यान दे। सी शार्क एम्परर की बात को सुनकर जूडी अचानक ही हैरान रह जाता है और ये सुनने के बाद जॉन की भौहें भी चढ़ गई होती हैं और अचानक ही सिंहासन पर बैठी रेड फिगर को देखकर जॉन की आंखें कोल्ड होने लगती हैं। जॉन तुरंत ही कहता है आपने अभी तक मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दिया। साथ ही इस बार जॉन बिल्कुल भी पोलाइट नहीं था, क्योंकि जॉन को लग रहा था कि फाइटिंग गॉड एसेंट गॉड फ्लेम क्लेन का जो हाल हुआ है वो सी क्लेन ने ही, मतलब सॉरी सार्क क्लेन ने ही किया होगा। जो देखकर वो तुरंत कहता है आप क्या उत्तर चाहते हैं? आप ये भी सोच सकते हैं कि ये मैं ही था, मेरा सार्क क्लेन जिसने ये किया, यही एक आंसर है। अब आप क्या कर सकते हैं? तभी जॉन कहता है मुझे इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस तरीके के एम्परर हैं, मुझे इससे भी फर्क नहीं पड़ता कि आप लड़की हैं या नहीं। कृपया अपने शब्दों की जिम्मेदारी को समझिए। ये बिल्कुल मत सोचिए कि आपके पास कर्ज की पावर है जिस पर आपको गर्व है। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि मेरे दोस्तों को चोट किसने पहुंचाई, मेरा कोई भी दूसरा इरादा नहीं। तो बस मुझे सच्चाई से जवाब दें, वरना ये लड़ाई जरूर होगी। साथ ही जो यान की लाइफ डिवोरिंग फिंगर के अंदर एक अजीब सा ही फ्लक्चुएशन हो रहा होता है और इस फ्लक्चुएशन को फील करते हुए सार्क एम्परर की भी फट जाती है, क्योंकि जॉन के फिंगर से भी कर्स पावर रिलीज हो रही थी। जो देखकर सार्क एम्परर को ऐसा लगता है कि जॉन भी इस पावर का यूज कर सकता है। वो डायलॉग था ना, फटी ना तेरी भी फटी ना। वो तुरंत ही पोलाइट होते हुए कहता है आप कौन हैं? उसने अपनी खूबसूरत आंखें सिकोड़ ली होती हैं, आवाज काफी धीमी होती है। तभी जॉन कहता है मेरा नाम है जियोयान, ये एक ऐसा नाम है जिसके बारे में आपने कभी भी नहीं सुना होगा। बस मेरे सवाल का जवाब दे, मेरा पेशेंस लिमिटेड है। जॉन की आंखें जानवरों जानवरों की तरह ठंडी हो गई होती हैं और उसकी बॉडी से निकलने वाला ऑरा किसी के दिल की धड़कन थमा देने वाला था। तभी एम्परर कहता है मैंने जो आंसर दिया वही आंसर है। हालांकि बंदे को कुछ फील हुआ था लेकिन ऑब्वियसली वो डरा हुआ नहीं था। साथ ही सार्क एम्परर वो ऑब्वियसली इन सभी सार्क की क्वीन थी। तो साला फिर एम्परर क्यों कहते हो इसको, एम्परर ही कहो, मतलब एम्परर ही क्या होता है, क्वीन ही होता है, सॉरी सॉरी। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है तुम आग से खेल रहे हो। जॉन की आंखें सिकुड़ जाती है और आग भड़क जाती है, जिससे आसपास के वाटर का टेम्परेचर बढ़ गया होता है। आग और पानी एक दूसरे के दुश्मन थे, लेकिन जब आग पावरफुल होती है तो पानी को समझौता करना ही होता है। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है तुम्हारी मेरे एरिया के अंदर इतना ईगोफुल होने की हिम्मत कैसे हुई। सी सार्क किंग गुस्से में आ गया होता है। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है एरिया कुत्तों का होता है, शेर जहां पंजा रख दे वही एरिया उसका। आसपास जो सार्क डेमन क्लेन के सोल्जर्स होते हैं वो फियरलेस टीम के चारों तरफ खड़े हो जाते हैं और फियरलेस टीम भी पूरी तरीके से लड़ने के लिए तैयार हो गई होती है। माहौल एक दूसरे की तरफ स्ट्रेसफुल हो गया होता है, लेकिन जॉन यहाँ हार मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि सिचुएशन जितनी ज्यादा टफ होगी जॉन उतना ही कम समझौता करेगा। और ऑब्वियसली सबसे बड़ी चीज तो ये कि एशियन फ्लेम डिवाइन क्लेन के जिन चैंटाओ पांच लोगों को चोट पहुंचाई गई थी और जिन चैंटाओ के साथ यहाँ पे टोटल छह ही लोग बचे थे, एक दर्जन में से केवल छह लोग। ये ऑब्वियसली एक गलत बात थी और अगर वास्तव में सी क्लेन के लोगों ने ऐसा किया है तो जॉन घंटा इन्हें नहीं छोड़ने वाला था। बदला तो देखो बदला है, जॉन हर कीमत में लेने वाला था। जिसके बाद सार्क एम्परर अचानक अपनी हथेली को फैलाता है और एक रेड क्रॉस दिखाई देता है। उसकी बॉडी से पावरफुल रेज निकलने लगती है जिनकी ताकत कम से कम सेवन स्टार के पीक लेवल पर होती है। डाओ मॉर्टल के या एट स्टार भी हो सकता था।
और इस फ्लक्चुएशन से तो हर किसी की आंखें सिकुड़ गई होती हैं, लेकिन जॉन की बॉडी अभी की वहीं की वहीं खड़ी होती है, चाहे वो सेवन स्टार हो या एट स्टार पीक। जो यान जरा सा भी नहीं डरा था। हालांकि फाइट स्टार्ट होने ही वाली होती है कि तभी अचानक ही पैलेस के बाहर से तेज कदमों की आवाज आती है और एक आवाज आती है royal queen, royal queen, second royal queen, वो वो फाइट में मारे गए हैं। और इससे पहले कि फाइट हो पाती है एक टेंशन फिगर तुरंत ही दूर से बाहर की तरफ आती है, जिसकी आवाज में भी काफी टेंशन होती है और इस आवाज के साथ ही सारा महल उबल पड़ता है। माहौल स्ट्रेसफुल हो गया होता है। तुरंत ही शार्क एम्परर की आंखें सिकुड़ गई होती हैं सुई के आकार की और आंखें कांपने लगती हैं। वो तुरंत ही कहता है ये कैसे पॉसिबल है, जैसे ये रिजल्ट उसके लिए एक्सेप्ट के लायक ना हो। तभी वो बंदा तुरंत ही कहता है फर्स्ट यो हाइनेस और सेकंड यो हाइनेस ने कम से कम सौ लोगों से मुलाकात की, जिनमें eight star fighting water level के मजबूत लोग भी शामिल थे, लेकिन फर्स्ट यो हाइनेस और सेकंड यो हाइनेस दोनों हार गए। साथ ही एक स्ट्रॉन्ग वॉरियर ने उनका सिर काट दिया। और ऐसे कहते उस बंदे की आंखों में काफी डर होता है, साथ ही उसका एक हाथ टूटा हुआ होता है और काफी उदास वो लग रहा होता है, जो देखकर शार्क किंग तुरंत ही कहता है एक एट स्टार डाउ मॉर्टल, युद्ध का ढोल बजाओ, युद्ध में मेरे पीछे आओ। पता नहीं किससे साला लड़ने के लिए जा रहे हैं, हमें भी बताओ किसने मार दिया फर्स्ट है यो हाइनेस और सेकंड यो हाइनेस को। यहाँ तक ये तुरंत ही युद्ध के ऑर्डर को दे देता है और जॉन और बाकी लोग के बारे में तो लगभग भूल ही जाता है। दूसरा जो यान उन लोगों के चले जाने के बाद वहीं खड़ा होता है और तुरंत ही अपने हाथ में वाह वांग रूलर को कसकर पकड़ लेता है। जॉन को एट स्टार सेवन स्टार के वॉरियर्स की जरा सी भी चिंता नहीं थी। जॉन बस ये जानना चाहता था कि आखिरकार इन लोगों को मारा किसने। हालांकि तभी शार्क एम्परर जो यान की तरफ देखता है और तुरंत ही कहता है वे लोग मेरे शार्क क्लेन द्वारा नहीं मारे गए, अगर हमारा शार्क क्लेन उन्हें यहाँ पे नहीं लाया होता तो शायद ये सभी लोग मार दिए गए होते। और ऐसे कहते हुए वो जो यान की तरफ देखता है, साथ ही वो थोड़ा सा जल्दबाजी में लग रहा होता है। साथ ही किंग हाई शार्क ऑब्वियसली वो एक ऐसा पर्सन था जो प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन को जानता था, वो एक अच्छा इंसान भी था। साथ ही उसे पता था कि एक और एनिमी बनाना कोई भी बुद्धिमानी का काम नहीं होगा। तभी यान कहता है फिर क्या आप जानते हैं कि वो कौन था? क्योंकि जो यान को उसकी बात पे कोई शक नहीं था। उसने देखा था जो चांगान और बाकी लोगों के ऊपर कोई भी कर्स पावर नहीं है, जिससे सीधे तौर पर पता चलता है एशियन फ्लेम डिवाइन क्लेन को लड़ाई का सामना नहीं करना पड़ा शार्क क्लेन की टीम से, बल्कि एक स्ट्रॉन्ग टीम का सामना उनके साथ हुआ था। तभी एम्परर तुरंत कहते हैं इस बार वास्तव माउंटेन में घुसने वाले जो लोगों की संख्या थी वो पहले से ही सौ से ज्यादा है। ये सच है कि हमारे शार्क क्लेन द्वारा काफी सारी टीमों का सफाया कर दिया गया है, लेकिन ये वाली गलती निश्चित तौर पर हमारी नहीं थी। जब हमारा शार्क क्लेन वहाँ पे पहुंचा तो ये पहले से ही अभी इंजर्ड होकर बेहोश हो चुके थे। उसका जॉन के साथ बकवास करने का कोई इरादा नहीं था, क्योंकि वो पहले से एक बड़े खतरे का सामना कर रहा था। वो तुरंत ही कहता है इसके अलावा भी कुछ लाशें हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। और उसके बाद वो लाशों को बाहर लाने का कहता है, लेकिन ये सभी लाशें जल गई थी और पहचानने लायक नहीं थी। हालांकि नान एरविंग यहाँ पे ज्यादा सावधान था। उसने देखा था कि एक दर्जन प्लस लाशों में से ज्यादातर एशियन फ्लेम डिवाइन क्लेन के लोग थे। हालांकि उनकी किसी की भी बॉडी नहीं जली थी, लेकिन जिनकी बॉडी जल गई थी वो ऑब्वियसली वो लोग थे जिनकी fight Asian flame divine clan के लोगों के साथ हुई थी। तभी नानन मिंग इन लाशों के बीच में अचानक ही कुछ तलाशने लगता है, जिससे वो इनकी पहचान को जान सके। इनकी बॉडी में कुछ पार्ट में कुछ चीजें देखी जा सकती थी। तभी वो तुरंत कहता है, मिस्टर जो यहाँ आइए और इसे देखिए, ये कुछ जाना पहचान लगता है। और ऐसा कहते नाना मिंग एक बॉडी को उठाता है। जैसे ही जॉन वहां पे जाता है तो वो तुरंत ही उस पर्सन को एक नजर में पहचान लेता है। वो तुरंत ही कहता है ये डेड बॉडी ये तो गैंग पिंग के ग्रुप में से एक की थी। जॉन तुरंत ही उसे पहचान लेता है क्योंकि गैंग पिंग के ग्रुप के साथ जॉन थोड़ा टाइम बिता चुका था, इसलिए जॉन के पास निश्चित तौर पर इसकी यादें थी। जॉन तुरंत कहता है निश्चित तौर पर मैंने सही अनुमान लगाया था, ये गैंग पिंग ऑब्वियसली कोई नॉर्मल पर्सन नहीं है। वो सामने जितना ज्यादा फ्रेंडली और हेल्पिंग लगता है और सेल्फलेस, वो वास्तव में हमारे खिलाफ साजिश रच रहा था, लेकिन अब ये खेल खत्म होने वाला है, मैं अब इसे नहीं छोड़ूंगा। जॉन की आंखें सिकुड़ गए होते हैं। तियानजी पवेलियन के अंदर एंटर होने से पहले तक गैंग पिंग ने लगभग कोई भी मिस्टेक नहीं की थी, लेकिन जॉन को पता था कि यह गैंग पिंग ऑब्वियसली कोई ना कोई स्ट्रेटजी तो बना रहा है और उसकी साजिश निश्चित तौर पर इजी नहीं होगी। लेकिन जो यान को नहीं पता था कि गैंग पिंग की स्ट्रेटजी क्या थी, लेकिन जॉन को कभी भी फील नहीं होता कि वास्तव में गैंग पिंग अपनी पावर छुपा रहा था और वो एक एट स्टार डाउ मॉर्टल भी है। तभी सार्क डेमन तुरंत ही कहता है, सार्क एम्परर, क्योंकि अब तुम्हें उत्तर पता है तो तुम लोग जा सकते हो। तभी जॉन कहता है रुको, मुझे लगता है हम एक अलायंस बना सकते हैं। और ऐसा कहते हो जो जान सार्क एम्परर की तरफ देखता है। जॉन की बात को सुनते ही सार्क एम्परर तुरंत ही हैरान हो जाता है और हैरान होकर जॉन की तरफ देखता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि जॉन कुछ ऐसा कहेगा। हालांकि वो कुछ रुक कर हैरानगी से जो यान की तरफ देखता है और काफी देर तक जॉन को देखने के बाद वो हंसते हुए कहता है, हैं, आपकी पावर केवल फाइव स्टार डाउ मॉर्टल है, क्या आपने अभी नहीं सुना कि हम जिसका सामना कर रहे हैं वो एक एट स्टार डाउ मॉर्टल है? यहाँ तक कि मुझे भी यकीन नहीं कि मैं उसकी बराबरी कर सकता हूँ या नहीं, इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि जल्दी यहाँ से चले जाएं और ना मरे। उसने जॉन की बॉडी में और को फील किया था। हालांकि उसे पहले से एक दबंग पर्सन दिख रहा था, लेकिन वास्तव में सार्क किंग कोई बुरा पर्सन नहीं था। वो नहीं चाहता था कि जॉन बेमौत मरे। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है इससे कोई फर्क पड़ नहीं पड़ता कि आप अलायंस बनाना चाहते या नहीं, क्या मैं आपके साथ चल सकता हूँ? हो सकता है कि उन्होंने ही मेरे दोस्तों को चोट पहुंचाई हो, क्योंकि मुझे उनसे नफरत है और कोई फर्क नहीं पड़ता वो एट स्टार है या सेवन स्टार, मैं थोड़ी देर के लिए तो उन्हें रोक सकता हूँ। जॉन यहाँ बिल्कुल भी उसकी आवाज से नाराज नहीं होता। जॉन को पता था कि एम्परर ने उसकी पावर को केवल बहाने के तौर पर इस्तेमाल किया है, लेकिन जॉन की टीम में अभी भी जूडी था जो अपने सेवन स्टार स्टार्टिंग लेवल पर था। हालांकि सार्क डैम सार्क एम्परर कुछ कहना चाहता था, लेकिन कुछ सोचने के बाद वो कुछ नहीं कहता, क्योंकि प्रेजेंट टाइम पे फाइट सबसे जरूरी थी और वो टाइम वेस्ट नहीं कर सकता था। इसलिए वो कहता अगर आप चाहते हैं तो आप फॉलो कर सकते हैं, जहां तक आपके लाइफ और डेथ की बात है हमारे इसमें कोई कंट्रोल नहीं होगा और इसके अलावा हमारे रास्ते में ना आए, वरना हमारी सार्क फैमिली भी आपके साथ एनिमी की तरह ही ट्रीट करेगी। और इतना कहने के बाद वो रेड शैडो में बदलकर महल के बाहर चला जाता है। महल के बाहर पहले से ही हजारों सार्क सोल्जर्स आ चुके होते हैं जो उसके ऑर्डर का वेट कर रहे होते हैं, जिसके बाद एक पावरफुल फोर्स निकलती है और वो तुरंत ही कहते हैं लेट्स गो। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है चलो। मुझे लगता है कि एशियन फ्लेम डिवाइन क्लेन के लोगों की फाइट का इन eight star fighting water level के वर्ष से कुछ लेना देना होगा। मैं देखना चाहता हूँ कि किस टीम ने एशियन फ्लेम डिवाइन टीम को इतनी चोट पहुंचाई। जॉन तुरंत कहता है जिन चेंटाओ तुम्हें यही रोककर उनका ख्याल रखना चाहिए।
मैं सब कुछ खत्म करके तुम्हारे पास बहुत जल्दी वापस आऊंगा। और इतना कहने के बाद जॉन भी यहाँ से चला जाता है। यहाँ सार्क एम्परर बड़ी तेजी से अपने सोल्जर्स को लीड कर रहा होता है और जो यान अपनी फेलिस टीम को और पचास लोगों को लेकर अपनी टीम को लीड कर रहा होता है। तभी जो जान कहता है, यंग मास्टर जो ये तो अच्छी बात है कि हमने सार्क क्लैन के लोगों को नाराज नहीं किया। इतनी बड़ी आर्मी के साथ एट स्टार डाउ इमोर्टल लेवल के वॉरियर को तो आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। साथ ही सी सार्क के जो ये लोग थे ऑब्वियसली पानी में नॉर्मल ह्यूमंस के कंपेरिजन में काफी स्पीड से ट्रेवल कर रहे थे। तभी जॉन भी अपने सिर को हिलाता है और उनका पीछा करना जारी रखता है। हालांकि जॉन आगे जा ही रहा होता कि तभी उसे अपना मैप साइन होता हुआ दिखाई देता है, जिससे जॉन समझ जाता है कि ऑब्वियसली ये फ्लेम है तो यहीं पर। दूसरा तरफ एसन फ्लेम डिवाइन क्लेन इस टाइम पे हेवीली इंजर्ड हो चुका है और जाओ झो चांगान वो भी काफी इंजर्ड है। और इसके अलावा एट स्टार डॉग मोटल अचानक ही अपेयर हो चुका है, जो सबसे बड़ी मुसीबत है। लेकिन जॉन को यही लग रहा होता है कि उन लोगों को कभी भी उम्मीद नहीं होगी कि वो वास्तव में एक ऐसे क्लेन को भड़का देंगे जो उनकी सोच से भी ज्यादा पावरफुल है। और आखिरकार नॉर्मल इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जो सार्क क्लेन है वो अपर रियलम में स्टेबल है। भले ही ये एक फॉरवर्डेड रियलम है, लेकिन आखिरकार ये एक पावरफुल क्लेन था अपने टाइम पर, जिसे अपर रियलम का एक पार्ट माना जाता था। हालांकि भले ही अब इनकी पावर काफी वीक हो गई हो, लेकिन जॉन को इसका रीजन भी पता था कि आखिरकार इस जगह पर जो इमॉर्टल एनर्जी है वो काफी ज्यादा वीक है और कल्टीवेट करना काफी मुश्किल होगा। इसीलिए शायद ये सार्क क्लेन के लोग इस मेथड को यूज करते हैं और अपने कामी पावर की कमी को पूरा करने के लिए ये कर्स पावर को यूज करते हैं और उसे कल्टीवेट करना स्टार्ट कर दिया। दूसरा सी सरफेस के अंदर ऑब्वियसली सार्क क्लेन के जो लोग थे वो काफी फास्ट थे और सी टीम के साथ जो यान और उसकी फियरलेस टीम अभी भी पीछे रह गई होती है, जिसके बाद सी सीन शिफ्ट होता है और सी सरफेस पे कहीं दूसरी तरफ एक खतरनाक फाइट हो रही होती है, जहां पे सार्क क्लेन के कुछ घायल सोल्जर्स बचे हुए होते हैं और यहाँ पे इन सार्क सोल्जर्स के सामने एक काफी लंबी चौड़ी सौ लोगों की टीम होती है। और अगर जॉन यहाँ पे होता तो वो एक नजर में पहचान लेता कि इसे लीड करने वाला जो पर्सन था वो गैंगपिंग था। साथ ही स्पिरिचुअल टीम जिसमें ज्यादातर तो एक दर्जन लोग थे वो बढ़कर अब सौ से ज्यादा हो गए होते हैं। साथ ही इस टाइम पे इन सभी लोगों ने अपने कपड़े बदल लिए होते हैं और सभी के कपड़े लगभग एक ही जैसे थे। इन सभी ने एक ब्लैक कलर की शर्ट पहनी हुई होती है, जिनमें से एक मैजिकल बर्ड छपा हुआ होता है। साथ ही इस टीम में एक और पर्सन भी था जिसे भी जॉन जानता था और ये टेन थाउजेंड डेमन पहले से जुएसी था। और जुएसी के बगल में एक और काले कपड़े पहने हुए पर्सन खड़ा हुआ था। क्या तुम लोग गेस कर सकते हो ये कौन होगा? लेकिन ये सभी लोग गैंगपिंग के पीछे थे और ऐसा लग रहा था कि सभी को लीड करने वाला पर्सन गैंगपिंग है। दूसरे टाइम पे गैंगपिंग अपने गाल पे चुटकी लेता और तुरंत ही कान तक खींचते हुए वो पूरे के पूरे चेहरे को फाड़ देता है, जिससे पता चला था कि वो हमेशा एक ह्यूमन मास्क पहने हुए था, जिसे हम मुखौटा कह सकते हैं। तभी एक आवाज आती है, यो हाइनेस मॉर्निंग, हमारे टेन थाउजेंड डेमन पैलेस की सभी टेन टीमें एक साथ इकट्ठा हो चुकी हैं। गैंगपिंग जिसने अपना चेहरा फाड़ दिया था, उसका जो रियल नाम था वो था मॉर्निंग। उसके चेहरे के इंप्रेशन भी बदल गए होते हैं। उसका जो चेहरा था वो ट्रायंगुलर होता है। साले ट्रायंगुलर कैसे हो रहा था? उसकी आंखें के जो कोने थे वो चमकीले लाल थे और आंखें खुलने और बंद होने पर एक रेड लाइट ग्लो हो रही होती है, जो उसकी पिछली गैंगपिंग वाली ओनेस्ट इंप्रेशन के साथ पूरी तरीके से अपोजिट लग रही होती है। तभी मॉर्निंग तुरंत ही कहता है, जुएसी, क्या पैलेस मास्टर द्वारा दिया गया आपका काम आपने पूरा कर लिया?
हालांकि उसने चेहरा बदल लिया होता है, लेकिन उसकी जो आवाज थी वो अभी भी गैंग पिंग की जैसी ही थी, लेकिन अब उसकी आवाज में एक ईविल सोल और ईविल ओरा होता है। दूसरी तरफ जोसी उसकी बात को सुनकर तुरंत ही अपने हाथ को उठाता है और उसके हाथ में एक मैजिकल वर्ड लिखा हुआ एक टोकन दिखाई देता है, जो देखकर मॉर्निंग हंसते हुए कहता है ठीक है, अब जब हमारे पास डायमंड टोकन है तो हम सीनियर ब्रदर लॉर्ड वाई यान को हम सीनियर ब्रदर को लॉर्ड वाई यान की सील से बचा सकते हैं। और ऐसा कहते हुए मॉर्निंग हंसने लगता है और उस टोकन को अपने हाथ में ले लेता है और इस टोकन को ऊपर से नीचे तक देखता है और उसके बाद उसके हाथ में भी एक और टोकन आता है और दोनों ही टोकन अचानक ही हिलने लगते हैं और तुरंत ही एक जगह और कांपने लगती है। जैसे सी के दूर एरिया की तरफ देखते हैं वो पहले से ही यहाँ पे लोगों को आता हुआ महसूस कर सकते थे। सी के अंदर एक पावरफुल खतरनाक ईविल सोल को वो तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है कि वो भी यही है। वास्तव में वो मुझे काफी क्यूरियस करता है। ब्रदर जियो यान, वास्तव में आपकी बॉडी में क्या है? अगर वास्तव में पैलेस लॉर्ड का ऑर्डर नहीं होता तो मैंने तुम्हें बहुत पहले ही मार डाला होता। इसके बाद ये जानने के लिए कि आपके पास क्या अजीब चीज है, मैं आपकी बॉडी को काट पीट के जरूर देखता। चूतिया इंसान, वो गलती से उंगली फटकार देगा, चैनल खत्म हो जाएगा तेरा। सोते हुए खर्राटे ले ले अगर अपनी पिछली लाइफ में वो टेन थाउजेंड डेमन पैलेस जैसे टेन थाउजेंड पैलेस डिस्ट्रॉय हो जाए। मोर्निंग अपनी आंखें सिकोड़ लेता, उसके चेहरे पे एक अजीब आवाज होती है और कोई नहीं जानता था कि बंदा क्या सोच रहा है। तभी इस टाइम पे घबराया हुआ फिगर तुरंत ही मॉर्निंग की तरफ दौड़ने लगता है और जल्दी ही उसे ग्रीट करता है और तुरंत ही कांपते हुए कहता है, म-, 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 यो हाइनेस मॉर्निंग, वे, वे, वे सभी यहाँ पे आ गए हैं। वो जो देखकर मॉर्निंग गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है जो भी कहना है साहब कहो, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? मॉर्निंग गुस्से में आ गया होता है, जो देखकर वो कहता है वहां, वहां काफी सारे शार्क क्लेन के लोग हैं, कम से कम हजारों की क्वांटिटी में, वो हमारी तरफ आ रहे हैं। बंदा यहाँ पे साफ साफ मॉर्निंग को अब बताता है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है दसियों हजार, मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस कचरे की मात्रा इतनी ज्यादा होगी। अगर वे सभी अभी भी एक ही जैसे हैं, जो चाहे वो हजार हो या दस हजार, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस उन्हें मार डालो। ऐसा कहता हूँ मॉर्निंग हंसने लगता है, जैसे कि इस न्यूज को सुनने के बाद उसका पीछे हटने का कोई भी इरादा ना हो। बंदा लड़ने को तैयार था, वो तुरंत ही कहता है फाइट के लिए तैयार हो जाओ, आज मेरा टेन थाउजेंड डेमन पैलेस इन्हें बताएगा हमारी असली पावर। वो तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है इन शार्क क्लेन के लोगों का दिमाग खराब है, तो चलो सबसे पहले इन्हें ही खत्म करते हैं, इसके बाद हम बड़े भाई को बचाएंगे। और इतना कहने के बाद सैकड़ों लोगों के चेहरे पर किलिंग इंटेंट और अपेयर हो गया होता है। और ऑब्वियसली टेन थाउजेंड डेमन पैलेस की जो रिपुटेशन और पावर थी वो टेन थाउजेंड वर्ल्ड्स में काफी ज्यादा पॉपुलर थी, क्योंकि टेन थाउजेंड डेमन पैलेस के अंदर जितने भी डिसाइबल थे वो सभी टेन थाउजेंड पैलेस के अंदर के मॉन्स्टर्स थे, एकदम एरोगेंट, एकदम डिफॉल्टर, एकदम ब्लडी बास्टर्ड, जिन्होंने अपनी जिंदगी में तरह तरह के खूनी पाप अत्याचार किए होते हैं, न जाने कितने की इज्जत लूटी होती है, कितनों का घर तबाह किया होता है। ऐसे लोगों को ये अपने पास रखता था जो टोटल किलिंग मशीन थे। यहाँ तक कि एक टाइम की बात थी जहाँ पे एक अपर रियलम के पावरफुल क्लेन ने टेन थाउजेंड डेमन पैलेस को चैलेंज किया था और उसके बाद टेन थाउजेंड डेमन पैलेस ने उस पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट को ही खत्म कर दिया था और उन्हें खत्म करने के लिए केवल एक पर्सन का इस्तेमाल किया था। और वो तरीका इतना क्रूअल था कि वो कॉन्टिनेंट अब भी पूरी तरीके से एक एबिस है।
यानी हेल। साथ इस टाइम पे टेन थाउज़ेंड डेमन पैलेस के मॉर्निंग के पीछे खड़े जितने भी लोग थे सभी अजीब लग रहे होते हैं। कोई भी नॉर्मल पर्सन लग ही नहीं रहा था। उनमें से ज्यादातर लोगों के चेहरे पर मुखौटे थे और एक दूसरे के साथ उनके पास कोई भी बातचीत नहीं। इनके बीच भाई बहनों वाला कोई रिश्ता नहीं था। इनके बीच जो रिश्ता था वो था कंपटीशन, एक दूसरे से, या तो तुम जियो या मैं मरूं। लेकिन ऐसे टाइम पे जब लाइफ खतरे में हो, ऑब्वियसली रियल टैलेंट का असली टेस्ट यही होता है। यहाँ टेन थाउज़ेंड डेमन पैलेस में सौ से ज्यादा लोग, इनकी पावर फाइटिंग गॉड अलायंस के ए जियांग या बाकी के लोगों के बराबर नहीं थी, लेकिन क्वांटिटी अभी भी ज्यादा थी। ऐसा लग रहा था कि टेन थाउज़ेंड डेमन पैलेस पहले से ही तैयार होकर आया है और उनका जो टारगेट है ऑब्वियसली कुछ ना कुछ तो बड़ा है। उनका टारगेट कंपटीशन को जीतना नहीं था। दूसरी तरफ शार्क एम्परर की लीडरशिप में शार्कलिन काफी तेजी से टेन थाउज़ेंड डेमन पैलेस के लोगों के सामने आता है और दूसरी तरफ जो है ना बाकी के लोग भी अपनी स्पीड को बरकरार रखने की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन सी वाटर ने अभी भी उनकी स्पीड को कुछ हद तक स्लो कर दिया होता है। तभी जॉन तुरंत कहता है, जूडी मुझे कुछ तो गलत फील हो रहा है। जॉन रास्ते में जूडी की तरफ देखता है। जॉन जूडी से ये चीज काफी देर से पूछना चाहता था, लेकिन उसने अब तक नहीं पूछा था। तभी जूडी तुरंत कहता है, मास्टर जी वो क्या बात है। तभी जॉन कहता है, क्या ये बात कहना सही है। जॉन थोड़ा सा शक से अपने पीछे के लोगों की तरफ देखता है। जॉन कहता है, कंपटीशन के रूल कहते हैं कि टीमों की क्वांटिटी बीस से ज्यादा नहीं हो सकती, लेकिन आपके पास दो टीमें कैसे हैं? आखिरकार ये तो रूल्स के अगेंस्ट है, फिर आपने ये कैसे किया? ये क्वेश्चन काफी देर से जॉन के दिमाग में था, जो सुनकर जूडी तुरंत ही स्माइल करते हुए जो यान की तरफ देखता है। ऑब्वियसली एक ऐसा सीक्रेट था जिसे बाहर नहीं बताया जाना चाहिए। वो तुरंत ही कहता है, लेकिन क्योंकि यंग मास्टर जियो को मैं अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर चुका हूँ, मैं उनसे सभी सीक्रेट शेयर करने को तैयार हूँ। जो सुनकर जॉन जूडी के मिस्टीरियस बिहेवियर को देखकर स्माइल करता है। जॉन समझ गया होता है जूडी काफी मजाकिया और सीधा साधा पर्सन है, कुछ हद तक जियो झान जैसा, आधा मंद बुद्धि और स्ट्रिक्ट भी। वो तुरंत ही कहता है, इसके बारे में जानने के लिए हमें टेन थाउज़ेंड रिलम टूर्नामेंट के रूल्स को पढ़ना होगा। यंग मास्टर जियो को शायद नहीं पता, पहले और दूसरे एल्यूजन के अंदर सभी टीमें निगरानी में थी, लेकिन तीसरे एल्यूजन यानी कि जिस एल्यूजन में हम लोग हैं, इस पे जहां पे नजर रखी जा सकती है वो जगह काफी लिमिटेड है। बेशक इस तरीके की अवैध टीमों पर अभी भी नजर रखी जा सकती है। जो सुनकर जॉन जूडी की तरफ देखता है। जूडी की बात को सुनकर तो जॉन के गाल लाल हो गए होते हैं कि क्या वास्तव में थर्ड एल्यूजन में भी नजर रखी जा सकती है। जॉन तुरंत ही सोचता है कि भाई थैंक गॉड, यहाँ हर जगह नजर नहीं रखी जा सकती, ये थर्ड एल्यूजन है, वरना अभी अभी झरने के पास इसके बाद कुछ नहीं हुआ। अबे झरने के पास क्या हो गया? साला बात तो पूरी बता देता। ए झरने के पास क्या था? बहन की पूजा करूं मैं, पांच लाइनें छह लाइनें पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया भाई। झरने के पास क्या था रे? किस क्या था झरने के पास क्या था? किसी को पता हो तो कमेंट करो। जॉन यहाँ पे थोड़ा सा एम्बेरस होकर दो बार खांसता है और जॉन की खांसी को देखकर जूडी पूरी तरीके से दंग रह जाता है और जॉन की तरफ अजीब तरीके से देखता है। उसे लग रहा होता है कि हो सकता है जॉन की तबीयत खराब हो गई होगी। वो तुरंत कहता है, यंग मास्टर जो क्या मैंने कुछ गलत कहा? जो देखकर जॉन खुद को कंट्रोल करते हुए कहता है, आ, आ, नहीं नहीं, आपने जो कहा वो तो सही है। ओहो ओहो याद आ गया क्या हुआ था। और उसके बाद जॉन किंग मुयर और जैनी को देखता है। हाँ टेलीकास्ट ना हो गई हो, जॉन को ये डर था।
जन तुरंत ही झंडे के पास के उस सीन को याद करता है और फिर याद करता है अगर किसी ने लाइव इसे देखा होगा, वो तुरंत ही अपनी लापरवाही के लिए अपने दिल पे चिल्लाता है कि वो इतना लापरवाह कैसे हो सकता है। दूसरा जूडी को तो कुछ पता नहीं था, इसलिए वो अपना सिर हिलाते हुए तुरंत ही रास्ते के आगे बढ़ने लगता है। वो तुरंत ही कहता है, हम लोगों ने यहाँ पे रजिस्टर करने के लिए कुछ अलग रियलम्स की नाम को यूज किया था और ये तरीका वास्तव में काम करता है, लेकिन इसे खोजा जाना आसान नहीं है, क्योंकि अगर आप ढूंढ लिए जाते हैं तो आपको तुरंत ही कॉम्पिटिशन से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसलिए हमने एक बेहतर तरीका सोचा है। जॉन ने भी यही अंदाजा लगाया था कि इन लोगों ने टेन थाउजेंड रियलम कॉम्पिटिशन में एंटर होने के लिए दूसरे रियलम का नाम यूज किया होगा, क्योंकि एकमात्र यही पॉसिबिलिटी थी। लेकिन जूडी के बात को सुनकर जॉन तुरंत ही हैरान हो जाता है कि कौन सा दूसरा तरीका हो सकता है। जॉन तुरंत ही कहता है, बता भाई बता। जो देखकर जूडी सिर हिलाते हुए बिल्कुल सीक्रेट सस्पेंस बनाते हुए स्माइल करते हुए कहता है, यह तरीका काफी कारगर है, लेकिन इसमें जोखिम भी बहुत बड़ा है। ये तरीका बहुत सरल है। पिछले कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने वाली टीमों को फॉरबिडन रियलम में ही छिपा रहने दें, क्योंकि होंगमेंग स्टार की स्पेशल पावर के साथ ये जो जगह है ये काफी ज्यादा स्टेबल है और यहाँ पे कोई भी खतरा नहीं। जो सुनकर जॉन तुरंत ही चौंक जाता है, जैसे कि जॉन ने इस तरीके के तरीके के बारे में कभी सोचा ही ना हो। वो तुरंत ही कहता है, बात सिर्फ इतनी है कि इस टेक्निक का नुकसान यह है कि ये जो फॉरबिडन रियलम है इसमें कई खतरे हैं, लेकिन काफी सारे वर्ल्ड इस तरीके का उपयोग करते हैं, लेकिन इसमें केवल कुछ ही टीमें जिंदा रह पाती हैं। हमारी सी टीम में से भी काफी सारे लोग मारे गए और कुछ लोग काफी गहराई में छुप गए थे और हमारा इंतजार कर रहे थे। हम लोगों ने यहाँ पे एक लक के साथ कुछ अच्छी चीजों को खोजने की योजना बनाई थी, लेकिन आ, हम आपके साथ प्रॉब्लम में पड़ गए। लेकिन ये कहना अजीब है। हालांकि यंग मास्टर जी मुझे भी आपसे पूछना है, कंपटीशन में पपेट को लाना अलाउ नहीं है। मिस्टर जियो के पास इतनी पावरफुल पपेट कैसे आई? मैं जानता हूँ थोड़ा सा क्वेश्चन ईगोफुल है, बस मैं थोड़ा सा क्यूरियस था। अगर आपको बुरा लगा तो मैं इसके लिए माफी चाहता हूँ। ऑब्वियसली जूडी को पता था इस तरीके की जो चीजें होती हैं बहुत सीक्रेट होती हैं और हर किसी को नहीं बताई जाती। साथ ही जूडी को पता था कि वो पपेट काफी स्ट्रांग थी और ये कंप्लीट ट्रम्प कार्ड था। उस पपेट की फिजिकल स्ट्रेंथ अकेले उसे कुचल कर फेंकने के लिए काफी थी। तभी यान कहता है, चलो हमें जल्दी आगे चलना चाहिए, मुझे कुछ अजीब और गलत लग रहा है, कुछ तो होने वाला है। तभी जो जान तुरंत कहता है, यंग मास्टर जियो ये कोई गलत पूर्वाभास नहीं है, मुझे लगता है ये एक भविष्यवाणी है। ऐसा लगता है कि इस बार हम सभी को और भी एक्स्ट्रा अलर्ट रहना होगा। जो सुनकर जॉन हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है, क्योंकि जॉन को लग रहा था कि कुछ तो तगड़ा होने वाला है। साथ ही जॉन और उसका ग्रुप शार्क क्लेन से बहुत पीछे रह गए थे, लेकिन पूरी तेजी से भी आगे की तरफ उड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो चलो गाइस नेक्स्ट एपिसोड पे हम लोग देखेंगे कि आखिरकार क्या होने वाला है और।